Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. अभी आपका rrb ntpc का फोर्थ फरवरी शिफ्ट वन का जो एग्जामिनेशन है खत्म हो चुका है। तो यहाँ पर हमारे चैनल से एक बच्चे का आज एग्जाम था, उससे मेरी बात भी हुई है। तो जो क्वेश्चंस मिले हैं और एज देखो अब क्वेश्चन तो ऑफकोर्स वेरीफाइड ही हैं, और जो क्वेश्चंस मिले उनके हम यहाँ पे आंसर देखेंगे, एक्स्ट्रा डिटेलिंग देखेंगे। और जो क्वेश्चंस है ना, आज आपको 2016 के दो करंट के क्वेश्चन देखने को मिले हैं और 2018 19 मतलब करंट अफेयर ना ये कहाँ से देने का सोच रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा इनका मुझे। चलिए खैर अभी बताता हूँ आपको क्या क्या क्वेश्चन आए हैं, सीधा टू द पॉइंट बात करते हैं, ठीक है। एनालिसिस शुरू करते हैं एंड, uh, आपको पता है हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा मैं आपको क्वेश्चंस बताऊंगा, आंसर बताता जाऊंगा, अच्छे से नोट डाउन करते जाना, या फिर पीडीएफ चाहिए हो तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, PANACEA फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जो चैनल का नाम लिखा है वो वहाँ पे सर्च करना और टेलीग्राम पे आप ज्वाइन हो सकते हैं, है ना। चलिए देखो, पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया कि जो सी आई एस एफ है, सी आई एस एफ इसका फाउंडेशन ईयर आपसे पूछ लिया गया। क्या पूछा गया भाई? सी आई एस एफ का फाउंडेशन ईयर। तो जो सी आई एस एफ है, अच्छा सी आई एस एफ आपको पता है ना, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस, ठीक है, है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस। अब यहाँ पर अगर आपसे पूछ लिया जाए फाउंडेशन है तो 1969 का है इसका फाउंडेशन, ठीक है। और एक चीज़ और यहाँ पर ध्यान में रखना कि इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है सी आई एस एफ के, ये है न्यू दिल्ली में, ठीक है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। ये चीज़ तो आपको पता होगी भी आई होप। इसके अलावा सी आई एस एफ का फुल फॉर्म अच्छे से नोट डाउन कर लेना, central, central industrial and security force, industrial and security forces, all right. चलिए अगले क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। तो हो गया ये आपका। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को देखो, अच्छा वो करंट अफेयर का एक क्वेश्चन कराता हूँ मैं आपको। क्या पूछा गया इसमें कि 2016 में, 2016 में एक रेयर, रेयर डायनासोर का, रेयर डायनासोर के ना फॉसिल्स मिले थे, ठीक है। फॉसिल्स मिले थे कहाँ पर भाई? इंडिया में। तो पूछा कि इंडिया में कौन से स्टेट में वो फॉसिल्स मिले थे। बात को समझ पा रहे हैं सारे लोग, रिलेट कर पाए? क्या पूछा है, इंडिया में 2016 में एक जगह डायनासोर के फॉसिल मिले थे, वो कौन से स्टेट में मिले थे? तो देखो भाई स्टेट था आपका गुजरात, ठीक है। गुजरात में जो है, अगर मैं उस डायनासोर की ना, आ, नाम की बात करूं तो इस डायनासोर को नाम दिया गया था इक्टाइसॉर, ठीक है, एक डायनासोर। और ये न्यूज़ मुझे ना मतलब तब भी काफ़ी अट्रैक्टिव लगी थी, तो फिर मैंने, मुझे ये नाम थोड़ा सा याद रह गया था, तो मैंने जब एक बार इसे देखा तो प्लेस भी आपका यहाँ पे गुजरात आ जाता है, ठीक है। चलिए खैर काफ़ी साल पहले की बात हो गई, अब ये तो पाँच पाँच साल पहले करंट अफेयर भी आपको देखने को मिल रहे हैं। तो अब इन क्वेश्चंस में ना ऐसा है कि जिसको नहीं आता उसको नहीं ही आता है। अगला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा गया कि आईएमएफ में टोटल कंट्रीज कितनी हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में नंबर ऑफ कंट्रीज आपसे पूछी गई।
नंबर ऑफ कंट्रीज, तो देखो नंबर ऑफ कंट्रीज कितनी है, 190 है, और यूएन में 193 है। ये चीज़ ध्यान में रखना, यूएन में है 193, वर्ल्ड बैंक में भी 193, लेकिन आईएमएफ में है 190। और अगर आपसे पूछ ले कि यूएन में स्टार्टिंग में कितनी मेंबर कंट्रीज थी, तो स्टार्टिंग में 51 थे। यूएन की परमा-, यूएन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है इसके परमानेंट मेंबर्स कितने हैं, 5 हैं, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चन है जो मेंबर वाले पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा आप देखो आईएमएफ का मैं आपको एक दो बातें और बताता हूँ, अच्छे से नोट डाउन कर लेना। इसकी हेड का नाम क्या है आईएमएफ की, क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, ठीक है। क्या नाम है, क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, ठीक है। चलिए खैर अगले वाले क्वेश्चन पे बढ़ रहे हैं। आपका फोर्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। देखो फोर्थ क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है, इसके डिज़ाइनर का नाम क्या है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के डिज़ाइनर का नाम पूछ लिया, यानी कि इससे किसने डिज़ाइन किया है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी को, तो भाई राम वी सुतार ने किया है, ये चीज़ तो सबको पता ही होगी। और इन्होंने अभी एक और सरदार पटेल जी की ही मूर्ति डिज़ाइन करने वाले हैं, ये स्टैचू डिज़ाइन करने वाले हैं। और अगर आपसे पूछ ले भाई हाइट कितनी है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की, तो कितनी बताओगे, 182 मीटर है, ठीक है। और इसके अलावा आप क्या पूछा जा सकता है आपसे, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का ये और पूछा जा सकता है कौन सी रिवर पे है, तो ध्यान में रखना नर्मदा रिवर पे है, क्लियर है। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे। फिफ्थ क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जो कुली एक नोवेल है, ठीक है, अच्छा ये कुली मूवी मत समझ लेना, कुली एक नोवेल है, इसे ऑथर यानी कि इसके ऑथर का नाम आपसे पूछ लिया गया, इसे किसने लिखा था, तो ये लिखा था मुल्क, मुल्क राज आनंद ने, ठीक है। किसने लिखा था, मुल्क राज आनंद ने लिखा था। कौन से ईयर में लिखा, तो ये इन्होंने लिखा था 1936 में। कब लिखा, 1936, यानी कि आज़ादी से पहले, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, फोर्थ वाला क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन है कौन सा है, सिक्स्थ क्वेश्चन है, ठीक है। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा गया कि जो पहली first cotton mill of India है ये कहाँ पर लगाई गई थी, first cotton mill of India कहाँ पर आपकी लगाई गई, तो पहली कॉटन मिल इंडिया की लगाई गई थी बॉम्बे में, ठीक है। कौन से ईयर में, तो 1854 में बॉम्बे में जो है आपकी पहली कॉटन की मिल लगाई गई। और इसके अलावा अगर ध्यान में रखना है तो ये भी रख लेना कि ये जो कॉटन पहली बार लगाया गया ना, ये कहाँ पर बेचा जा रहा था, कहाँ पर एक्सपोर्ट किया जा रहा था, तो एक तो इंग्लैंड में किया जाता था यहाँ से कॉटन बना करके, और दूसरा चाइना में, ठीक है। ये क्वेश्चन भी पूछे जाने की संभावना है, इसलिए बता रहा हूँ। अगले क्वेश्चन पे आओ, सेवंथ वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे। सेवंथ क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि जो ये सब वाला मैंने करा दिया। अच्छा देखो मुस्लिम लीग वाला क्वेश्चन फिर से रिपीट कर गया, मुस्लिम लीग और फिर खिलाफत मूवमेंट, इसके ऊपर ना भर भर के क्वेश्चन आ रहे हैं। मुस्लिम लीग देखो आपका क्या क्वेश्चन था इस बार, फाउंड इन, ठीक है, आपसे ईयर पूछ लिया गया कौन से ईयर में फाउंड आपका ये किया गया था, तो हमेशा ध्यान रखना ये 1906 में जो है मुस्लिम लीग आपका फाउंड किया गया। फिर इन्होंने एक direct action day, direct action day जो है इन्होंने फिर अपना लॉन्च किया, ये इसकी डेट पूछी जाती है, तो ये ना 1946 में किया गया था। और अगर पूछ ले इसकी फाउंडेशन किसने करी, तो इसने ये फाउंडेशन करी थी सलीमुल्लाह ने। और बेसिकली इसके पीछे इंटेंशन क्या थी कि जो मुस्लिम और हिंदू हैं इनके बीच में देश का बंटवारा हो जाए, बेसिकली यही इनका डायरेक्ट, डायरेक्ट एक्शन डे था।
और एक चीज़ और ध्यान में रखना, किस जगह ये फाउंड किया गया, तो ये किया गया था आज के टाइम पर जो आपका ढाका है बांग्लादेश के अंदर आता है, लेकिन जो उस समय 1906 के टाइम पर इसे दक्का कहा जाता था, इंडिया का ही पार्ट था ये, ठीक है। ये सब तो आपको पता होगा, है ना। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया और ये जितनी बातें बताई इन सबसे लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को देखते हैं। एट्थ वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपसे पूछा गया था, अ, देखो कि जो इंडियन एस्ट्रोनॉमी, देखो बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है ये, Indian astronomy mission, Indian astronomy mission. अब क्वेश्चन की आप जरा सा यहाँ पे ब्यूटीनेस को देखना, एस्ट्रोनॉमी मिशन ऑन एक्सरे, बिल्कुल डिट्टो यही क्वेश्चन पूछा गया और जो मैं बता रहा हूँ एक्सरे और आपका opticals, x-ray opticals UV spectral bands, ठीक है। इन तीन चीजों के ऊपर इंडिया ने एक एस्ट्रोनॉमी मिशन भेजा था। उस एस्ट्रोनॉमी मिशन का नाम क्या था ये आपसे पूछ लिया गया, ठीक है। तो फटाफट से बताओ क्या नाम था उसका। तो उस मिशन का नाम था एस्ट्रोसैट। और जिस मतलब ये देखो, और यहाँ पे बच्चे अगर इतना बड़ा बड़ा क्वेश्चन याद करके लेके आ रहे हैं ना, तो ये बहुत बड़ी बात है। मुझे तो इतना बड़ा क्वेश्चन याद ही नहीं रह पाता एग्जाम देने के बाद, अगर मैं कभी देता भी हूँ तो, ठीक है। चलिए खैर, अब देखो ये कौन से ईयर में आपका भेजा गया, 2015 यानी कि 2015 में ये आपका भेजा गया था। और अगर मैं आपसे बात करूं कहाँ से भेजा गया, तो सतीश धवन स्पेस सेंटर से भेजा गया था। अब क्वेश्चन देखो ऐसे भी आने लग रहे हैं, हो सकता है कि आपसे पूछ ले अब एस्ट्रोसैट वाला जो मिशन था हमने कहाँ से लॉन्च किया, कौन से स्पेस स्टेशन से, तो सतीश धवन स्पेस स्टेशन से जो है हमने इसको लॉन्च कर दिया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट वाला नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। हाँ, नाइन्थ क्वेश्चन आपका पूछा गया कि जो गैरिसन सिटी है इंडिया की, गैरिसन सिटी, गैरिसन सिटी नहीं गैरिसन टाउन करके था, है ना, गैरिसन टाउन इन इंडिया करके था। तो एक बात ध्यान में रखना, गैरिसन टाउन इन इंडिया, इंडिया जो है हरियाणा को बोल सकते हैं। बाकी आपका ऑप्शन में क्या था ये अब यहाँ पर देखने वाली बात होगी। अगर ऑप्शन में हरियाणा था तो आपको हरियाणा टिक करके आना था, है ना। बात को समझ पा रहे हैं सभी लोग, क्लियर है? तो एक बार मुझे जिन लोगों ने एग्जाम दिया है ना वो लोग नीचे बताना हरियाणा ऑप्शन में था कि नहीं था। अगले क्वेश्चन को देखो, इसमें आपका पूछा गया कि जो मिजो नेशनल, मिजो नेशनल फ्रंट है, ठीक है, मिजो नेशनल फ्रंट जो है इसके फाउंडर का नाम पूछा गया। अब ये जो मिजो नेशनल फ्रंट है ना, ये मिजोरम की एक रिलीजियस पार्टी है, ठीक है, <coughs> पॉलिटिकल पार्टी है ये, और इसके फाउंडर का नाम क्या है, तो इसके फाउंडर का नाम है लाल डेंगा, ठीक है, क्या नाम है, लाल डेंगा है। और अगर पूछ ले एज ऑफ नाउ यानी कि 2021 में इसके प्रेसिडेंट का नाम क्या है, तो इस पार्टी के प्रेसिडेंट हैं अभी जोराम थांगा, ठीक है, जोराम थांगा नाम सुनकर के आप लोगों को हो सकता है कुछ आपके दिमाग की घंटियां बज गई हों, ठीक है। तो जोराम थांगा है। और अगर पूछ लिया जाए कि कौन से ईयर में ये आपका फाउंड किया गया था, तो 1959 में किया गया था। ये एडिशनल बात बता रहा हूँ, अगले आपकी शिफ्ट में ये पूछा जा सकता है बड़े आराम से, ठीक है।
अगले क्वेश्चन को देखो। अब क्वेश्चन की सीमा ये है कि एक क्वेश्चन ये पूछा गया कि एक कंट्री में, एक कंट्री में क्या हुआ कि 20 बच्चे, 20 लड़के यानी कि 20 बॉयज जो हैं वो ट्रैप हो गए थे केव के अंतर्गत, केव के अंदर, और फिर उनके लिए काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ वगैरह में भी आया था। तो वो कौन सी कंट्री है जहाँ पर ये 20 बच्चे फंसे थे, है ना? तो ये क्वेश्चन पूछा गया। अब देखो ये कंट्री कौन सी है, तो ये है थाईलैंड, ठीक है। कौन सी कंट्री में फंसे थे भाई? थाईलैंड में फंसे थे। समझ में आ गई सारी की सारी बात। अच्छा, अब देखो एक क्वेश्चन मेरे पास में ये है, ट्वेल्थ वाले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो जो स्टूडेंट ने मुझे बताया है वो ऐसा बताया है कि क्वेश्चन इस तरीके से था कि smallest aircraft of India, but मुझे ये कुछ ठीक नहीं लग रहा। स्मॉलेस्ट एयरक्राफ्ट ऑफ इंडिया ही था क्या? एक बार क्वेश्चन मुझे ये वेरीफाई करके बताना जिन लोगों ने एग्जाम दिया है, स्मॉलेस्ट एयरक्राफ्ट ऑफ इंडिया कि इसका भाई ऑप्शन, अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया तो ऑप्शन मुझे एक बार ज़रूर बताना, और अगर ये क्वेश्चन नहीं आया था तो इसके इसको हटा करके क्या क्वेश्चन आया हुआ था वो भी एक बार मुझे बता देना, ठीक है। तो ये तो कुछ आज के जो क्वेश्चंस आपके आए थे वो मैंने आपको करा ही दिए हैं। इसके अलावा अगर और कोई दिक्कत परेशानी हो कमेंट कर देना, ठीक है। सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.